jaishriram दोस्तों, welcome to my YouTube channel. Please अगर आपको मेरी कहानी पसंद आएगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आप आगे भी और अच्छी अच्छी कहानियाँ सुन सको। <clears throat> दोस्तों, एक बार एक भिखारी रेल के डब्बे में बैठे यात्रियों से भीख मांग रहा था। अचानक उसकी नज़र एक सूट बूट पहने हुए आदमी से, हाथ में ब्रीफकेस लिए हुए आदमी पे पड़ी। भिखारी ने सोचा, ये कोई सेठ जी लग रहे हैं, क्यों ना हो आज इन्हीं से भीख मांगी जाए। भिखारी उनके पास गया, हाथ फैलाया। सेठ जी ने कहा, हमेशा मांगते हो, कभी किसी को कुछ दिया भी है? भिखारी बोला, सेठ जी मैं तो भिखारी हूँ, मैं किसी को क्या दे सकता हूँ? तो सेठ जी ने कहा, अगर तुम किसी को कुछ दे नहीं सकते हो तो तुम्हें लेने का अधिकार किसने दिया है? सेठ जी ने कहा, मैं तो एक व्यापारी हूँ और मैं लेन देन पर विश्वास करता हूँ, मैं उसी को कुछ देता हूँ जो बदले में मुझे कुछ देता है। और इतना कहते हुए सेठ जी का स्टेशन आ गया और सेठ जी उतर गए। लेकिन भिखारी बहुत सोच में पड़ गया कि मैं किसी को क्या दे सकता हूँ। सोचते सोचते उसने अचानक उसकी नज़र सामने खिले हुए कुछ फूलों पे पड़ी। तो भिखारी ने सोच लिया कि आज से जो मुझे भीख देगा मैं उसको फूल दूंगा। और ऐसे उसने सिलसिला उसका शुरू हो गया। जो उसको भीख देता फूल देता, और उसको भीख भी ज़्यादा मिलने लगी। जब फूल ख़त्म हो जाते भीख भी थोड़ा कम हो जाती। एक दिन उसकी नज़र अचानक एक फिर से उन्हीं सेठ जी पे पड़ी। वो भागता हुआ उनके पास गया और कहा, सेठ जी आज मुझे भीख दे दीजिए, क्योंकि आज मेरे पास आपको देने के लिए कुछ है। सेठ जी ने कहा, बहुत अच्छा। सेठ जी ने उसको भीख दी, उसने सेठ जी को फूल दिया। सेठ जी ने कहा, ये तो बहुत बढ़िया है। सेठ जी ने कहा, अरे वाह, आज से तुम मेरी तरह व्यापारी बन गए हो। और सेठ जी स्टेशन पे अपने उतर गए। लेकिन <clears throat> भिखारी बहुत सोचने लग गया कि सेठ जी ने मुझे व्यापारी कहा। खुश होने लग गया। भिखारी बाहर गया, दोनों हाथ फैला के आसमान की तरफ देख के, हे भगवान तेरा बहुत बहुत शुक्रिया, तूने आज मुझे भिखारी से व्यापारी बना दिया। नाचने लगा, गोल गोल घूम के खुश हो गया।
उस दिन के बाद भिखारी वहाँ दोबारा कभी नहीं दिखा। लगभग एक साल बाद दो सेठ सूट बूट पहने हुए ट्रेन की बर्थ में आमने सामने बैठे थे। सामने वाले ने सेठ जी को प्रणाम किया और कहा, सेठ जी, मुझे पहचाना? सेठ जी ने कहा, नहीं। उसने कहा, सेठ जी, मैं वही भिखारी हूँ जिसको आपने कहा था कि अगर तुम्हारे पास देने को कुछ नहीं है तो लेने का अधिकार किसने दिया? सेठ जी, आपने मुझे प्रकृति के उस नियम से जोड़ा और आज मैं भिखारी नहीं, मैं व्यापारी हूँ। मेरा फूलों का व्यापार है और ये सब आपकी बदौलत है। आपने मुझे प्रकृति के उस नियम से जोड़ा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। और वो सेठ जी के पैरों पे गिर पड़ा। सेठ जी ने उसे उठाया, गले लगाया, उसकी पीठ थपथपाई और कहा, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। और सेठ जी चले गए। तो दोस्तों, हम जो हैं, ज़रूरी नहीं है हम हमेशा वही हैं। हमने मान रखा है कि हम ये हैं। दोस्तों, हम वो हो सकते हैं जो हम होना चाहते हैं। हम जो चाहते हैं हमें वो सब मिल सकता है। हम जैसा बनना चाहते हैं वैसे बन सकते हैं, बशर्ते कुछ नियम है, प्रकृति के नियम हैं। अगर हम उन नियमों का पालन करते हैं, और इन्हीं नियमों में एक देने का नियम है, जैसा देंगे वैसा पाएंगे, जितना देंगे उतना पाएंगे, और जैसा चाहेंगे वैसे बन जाएंगे। Thank you.